empower india का शेयर अगर आप लोगों के पोर्टफोलियो में है तो आप जाके इस चैनल पे पुराने जो भी empower इंडिया के ऊपर वीडियो बनी हुई है उन सबको देखिए, तब आपको पता चलेगा कि विशाल राज ठाकुर आपको शुरू से ये मना कर रहा था कि बहुत एक्सपेंसिव वैल्यूएशन है, मत खरीदो इस शेयर को, या फिर खरीद भी रहे हो तो टाइम टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, लालची ज़्यादा मत बनना। तो कुछ महानुभाव लोग ऐसे ऐसे कमेंट्स कर रहे थे कि बेटा तुम मार्केट में नए आए हो, तुमको नहीं पता है। तो बाबा हम मार्केट में 2015-16 से हैं और जिस कंपनी के भीतर लगातार अपर सर्किट लगने लगे ना तो मुझे पता चल जाता है, या फिर जो भी समझदार लोग हैं उनको पता चल जाएगा कि रिटेल निवेशकों के दम पे तो ये नहीं होने वाला है, या फिर कोई भी इंस्टीट्यूशन और कोई भी एफआईआई के दम पे ये नहीं होने वाला है। ये जब तक operator नहीं लगेंगे तब तक कंपनी के शेयर में लगातार छः छः महीने तक अपर सर्किट लगते रह जाना मुमकिन नहीं है। ये कंपनी आईटी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, ठीक है, मान लिया मैंने करती है, इसके सर्विसेज को यूज़ कौन करता है ये तो बता दो भाई कोई कमेंट सेक्शन में, कौन कंपनी है जो इसके सर्विसेज को यूज कर रही है। आप लोग का काटा गया है चूतिया बहुत अच्छे तरीके से, और जो इन्फ्लुएंसर आपको इन्फ्लुएंस अभी भी कर रहे हैं कि इस शेयर को खरीद लो, तो जरा पूछो उन लोगों से कि क्या चीज़ देख के भैया निवेश करें इस कंपनी के भीतर। इन्फ्लुएंसर भाई बहुत खतरनाक है आजकल, उन लोगों से थोड़ा सा बच के रहिए। और उल्टी सीधे जो कंपनी के बारे में वो लोग राय दे रहे हैं, सिर्फ एक दो अच्छी चीज़ों को बता के मत पड़िए चक्करों में। कंपनी की बुरी चीज़ों को सबसे पहले जानने की कोशिश कीजिए कि कंपनी के भीतर बुरी चीज़ें क्या हैं। निवेशक होने के नाते आपको बुरी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, लेकिन आप लोग तो ध्यान देने वाले हैं नहीं भैया। आप लोगों का पैसा बनना चाहिए शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में भाई पैसा की कुछ भी लग जाए। ध्यान रखा कीजिए, पैसे आपके हैं, पैसे के मालिक आप हैं, इन्फ्लुएंसर नहीं है। किसी भी शेयर को या फिर किसी भी शेयर को खरीदने अथवा बेचने की ज़रूरत नहीं है किसी की बातों को सुन के। आप कंपनी के ऑपरेशनल रिजल्ट देखिए कि कंपनी ऑपरेशनल रिजल्ट ला कहाँ से रही है, पैसे कहाँ से जनरेट कर रही है कंपनी। कहीं ऐसा तो नहीं है company other sources of income से दिखा रही है, जो मेन स्ट्रीम है वहाँ से कंपनी के पास पैसे ही नहीं आ रहे हैं। आजकल कंपनी के भीतर पता है स्कैम कैसे हो रहे हैं? operator कंपनी के मैनेजमेंट से मिल के कंपनी के मैनेजमेंट को कुछ पैसे दे देती है, जो कंपनी कहीं नहीं चल रही है, एक डमी कंपनी है कि भैया तुम दिखा दो कि यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, यहाँ पे इनकम जनरेट हो रही है, कुछ टैक्सेस दे देना। रिटेल को तो लग जाएगा कि भैया कंपनी हाँ अब तो काम कर रही है। अब रिटेल निवेशक उस पर आंख मूंद के भेड़ की तरह पड़ जाएंगे और उसके बाद कंपनी का शेयर बढ़ेगा और वो पहले से ही खरीद के बैठे हुए हैं, बेच के निकल जाएंगे।
मैंने आपको बहुत पहले से ये बोल रखा है कि भैया इसमें कोई इंस्टीट्यूशंस के स्टेक नहीं है। अगर कोई भी इसमें पंप एंड डंप वाली स्कीम खेली जाएगी तो सारा का सारा बर्डन रिटेल के ऊपर आएगा। लेकिन रिटेल को तो ऐसा लगता था कि भैया ये जो वीडियो बना रहा है यही फ्रॉड है, इसको पता ही नहीं है। भैया हमको बहुत अच्छे से पता था कि इसके भीतर क्या होगा। चार रुपये से शेयर के भाव गिरते गिरते दो रुपये पे आ गए ना। छोटी सी ये जो स्पाइक आपको देखने को मिल रही है, जो आप लोगों के आंखों में थोड़ी सी उम्मीद की किरण जगा दे रही है कि हाँ ये शेयर बढ़ जाएगा, तो भैया नहीं होने वाला, ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है और ये लोअर हाई लग रहा है। सेलिंग क्वांटम अगर आप इसकी देखेंगे तो अभी भी बहुत ज़्यादा है। तो ये उम्मीद आप बिल्कुल मत रखिए कि ये शेयर वापस से अप ट्रेंड में आएगा। स्टॉप लॉस लगा लीजिए और जो पैसे आप रखे होंगे ना इसको एवरेज करने के लिए कोशिश कीजिए उसको अच्छी कंपनियों पे लगाइए जिसकी वैल्यूएशन अच्छी है, जिसके प्रोडक्ट सर्विसेज आप यूज कर रहे हैं, जिसके प्रोडक्ट सर्विसेज मार्केट में दिख रहे हैं। ऐसी कंपनियों के ऊपर दाव मत लगाइए जो कि सिर्फ हवा में चल रही हैं, जो सिर्फ इन्फ्लुएंसर के दम पे चल रही हैं। मेरा आप लोगों के साथ कोई लाभ और हानि का रिश्ता नहीं है। आप पैसे बनाए तब भी बाबा, ना बनाए तब भी बाबा, लेकिन मैं आपसे बस इतना चाहता हूँ कि आप लोग नुकसान ना करें भैया बस मार्केट के भीतर, वरना आप ही लोग ये कहेंगे कि शेयर मार्केट जुआ होता है, जो कि बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। कैलकुलेशन वगैरह थोड़ा देख लीजिए। बाकी वैल्यूएशन बहुत हाई है, खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो उन लोगों से पूछ लीजिए जो खरीद के बैठे हुए हैं पहले से, जो तगड़ा नुकसान कर चुके हैं। बाकी ये वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब चाहे तो कर सकते हैं, आपकी मर्जी। शेयर खरीदने से पहले तो पूछेंगे नहीं आप लोग कि खरीदना है कि नहीं खरीदना है, वैल्यूएशन क्या है, कंपनी के ऑपरेशनल रिजल्ट क्या है, तो सब्सक्राइब करने से पहले भी क्यों पूछ रहे हैं, कर दीजिए सब्सक्राइब भाई।